नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने KISAN AGRO INDUSTRY YouTube channel के ऊपर। आज अपन कोई भी दूध देने वाला जानवर हो, गाय, भैंस या बकरी, कोई भी दूध देने वाला जानवर हो, उसका दूध कैसे बढ़ा सकते हैं इसके बारे में बात करने वाले हैं। कोई भी जानवर का आसानी से दूध बढ़ाने के लिए क्या खिला सकते हैं, क्या टाॅनिक दे सकते हैं, इसके ऊपर बात करने वाले हैं। अभी जो आप देख रहे हैं ये है ओवरबैक कंपनी का ostovet calcium tonic। तो इसके पिलाने की वजह से क्या होता है, जो भी दूध देने वाला पशु होता है तो उसके बॉडी के अंदर बहुत सारे डिफिशियंसीज हो जाती है, मतलब calcium की डिफिशियंसीज हो जाती है, फास्फोरस, विटामिन्स और कार्बोहाइड्रेट्स की कमतरता उसके बॉडी के अंदर महसूस हो जाती है। उसकी वजह से जानवर का दूध कम हो जाता है और जानवर के बॉडी के अंदर वीकनेस आ जाती है। कभी-कभी क्या होता है, कोई भी hf cow हो या जर्सी हो या कोई अपनी देसी गाय हो जैसे कि गिर हो, तो उसके डिलीवरी के डिलीवरी होने के बाद गाय बैठ जाती है, गाय खड़ी नहीं हो पाती उसको, तो वो calcium की डिफिशियंसी की वजह से ये प्रॉब्लम आती जाती है। तो उस टाइम क्या करना चाहिए, तो इस टाइप का calcium सिरप ला के जब प्रेग्नेंट होती है, जब गाय गाभिन होती है, तो उसके गाभिन पीरियड के टाइम पे ही ये calcium tonic उसको पिलाना चाहिए। तो कि क्या होता है, डिलीवरी होने के बाद उसका दूध अच्छे से गाय दे पाती है, या डिलीवरी होने के बाद भी आपको आप खुराक में डाल के ये टाॅनिक उसको पिला सकते हैं, गाय को, भैंस को, या आपके पास कोई भी जानवर हो। ये एक लीटर का बॉटल है, मार्केट में कहीं पे भी अवेलेबल है। आपको बाई करना हो तो डिस्क्रिप्शन में इसकी बाइंग लिंक भी मैंने दी है, वो आप अमेज़न से जाके बाई कर सकते हैं। अभी ये एक लीटर का बॉटल है, इसका प्राइस 193 है। और ये है calcium और कार्बोहाइड्रेट्स और बाकी के विटामिन्स। और इसके अंदर क्या करने का है अपने को, ये जो वाइमेरल देख रहे हैं ये विटामिन्स का बॉटल है, ये वाइमेरल की एक बॉटल इसके अंदर डाल के मिक्स करके इसको पिलाने का है। गाय और भैंस जैसे बड़े जानवर को पर डे 50 एम एल आप खुराक में डाल के दे सकते हैं। 20 दिन तक एक बॉटल आपको, अ, मतलब चल जाएगी, एक, एक लीटर की बॉटल है, ऐसा है। ये हो गया calcium. Calcium की वजह से क्या होता है, गाय की जो दूध की जो आउटपुट कैपेसिटी है वो अच्छी रहती है, गाय आसानी से दूध दे पाती है और ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी में अपने को गाय से दूध मिलता है, इसलिए अपने को ये टाॅनिक पिलाने का है। और गाय के बॉडी की जो भी वीकनेस है वो पूरी वीकनेस वगैरह निकल जाएगी, ऐसा है। इसके अंदर भी वाइमरल डाल के दे सकते हैं। और दूसरा तरीका calcium देने का, ये नेचुरल तरीका, ये जो देख रहे हैं आप इसके अंदर, ये अपना गुड़ है, मतलब जो भी अपन खाने में अपने पकाने के चीज़ों में अपन मीठे में जो यूज़ करते हैं जो गुड़ मार्केट में आसानी से मिल जाता है, ये एक नेचुरल तरीका है। गुड़ के अंदर भी अच्छे खासे calcium परसेंटेज होता है और बाकी के भी अपने को जो एनर्जी सोर्सेज कैलोरीज वगैरह गुड़ के अंदर अच्छी क्वालिटी में होते हैं। जो भी पशु डिलीवरी हो गई उसकी गाय हो, कौन सी भी गाय हो, गिर हो या अपनी एच एफ हो या jersey cow हो, उसकी डिलीवरी होने के बाद आप उसको आ, हर दिन 200 या 300 ग्राम गुड़ खुराक के अंदर खिला सकते हैं। उसकी वजह से उसके बॉडी को एनर्जी सोर्स भी मिल जाएगा और उसकी बॉडी के calcium की भी कमियां नहीं रहेगी, गाय अच्छे से दूध भी दे पाएगी। ये तो ये सिंपल तरीका है गाय का दूध बढ़ाने का। कोई भी जानवर हो दूध देने वाला, गाय, भैंस या समझाओ बकरी, तो उसको दूध बढ़ाने के लिए एक अच्छा सिंपल तरीका, एक सिंपल formula है, सिंपल टाॅनिक है। ये आप आपके जानवर को पिला सकते हैं। बकरी को 10 एम एल पिला सकते हैं, गाय भैंस जैसे बड़े पशु को 50 एम एल पिला सकते हैं। इसकी वजह से क्या हो जाएगा, वो उनका दूध की जो लेवल है या उनकी बॉडी की जो वीकनेस है वो भर जाएगी और पशु तंदुरुस्त रहेगा और आसानी से अच्छे से दूध दे पाएगा। इसके अंदर आपको कुछ प्रॉब्लम आ गया आ, आ गया तो डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर है, उसके ऊपर भी आप कॉल कर सकते हैं। और इसको बाइंग करने की जो अमेज़न लिंक है वो वही मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है। Thank you.